हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं पुनीत और आप देख रहे हैं talk with Punit YouTube channel. और आज हम बात करने वाले हैं ordnance factory bharti 2020 के बारे में। ऑर्डिनेंस फैक्ट्री ने जारी कर दिया है ऑफिशियल नोटिफिकेशन अप्रेंटिस के पदों पर भर्ती का, जिसके लिए योग्यता है 10वीं और ITI पास। अगर आप 10वीं पास और ITI पास कैंडिडेट्स हैं तो आपके लिए एक बहुत ही अच्छा अवसर है ऑर्डिनेंस फैक्ट्री में कार्य करने का। फ्रेंड, 6000 से भी ज़्यादा वैकेंसी है। आप यहाँ पे देख सकते हैं 6060 वैकेंसी है अप्रेंटिसशिप के पदों पर भर्ती का, जो कि फ्रेशर्स के लिए एक बहुत ही अच्छा अवसर है। फॉर्म भरने की आखिरी तारीख 9 फरवरी 2020 है। जी हाँ फ्रेंड्स, 9 फरवरी तक आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। इसी के बारे में आज मैं आपको सारी जानकारी दूंगा स्टेप बाय स्टेप। साथ ही आपको दिखाऊंगा ऑर्डिनेंस फैक्ट्री के द्वारा जारी किए गए ऑफिशियल नोटिफिकेशन को, ताकि आप समझ सकें इसकी पूरी जानकारी को और भर सके इस फॉर्म को। तो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करने से पहले हमारे YouTube channel talk with Puneet को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि आने वाली जितनी भी गवर्नमेंट जॉब की अपडेट्स होती हैं वो सबके नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो फ्रेंड्स, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर लीजिएगा, ताकि हर अपडेट आपको सबसे पहले मिले। तो फ्रेंड्स, बिना किसी देरी के वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए करते हैं वीडियो को शुरू। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले इसके बेसिक डिटेल को देखेंगे और उसके बाद ऑर्डिनेंस फैक्ट्री के द्वारा जारी किए गए ऑफिशियल नोटिफिकेशन को देखेंगे। स्टेप बाय स्टेप सारी जानकारी को समझेंगे, कुछ भी मिस नहीं करेंगे, ताकि आपको फॉर्म को भरने में आसानी होगी। ठीक है, सारी जानकारी समझना है स्टेप बाय स्टेप डिटेल में। ओके, तो फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए ऑर्डिनेंस फैक्ट्री की रिक्वायरमेंट है, अप्रेंटिसशिप की वैकेंसी को जारी किया हुआ है ऑर्डिनेंस फैक्ट्री नागपुर ने। ठीक है, नागपुर की वैकेंसी है। तो Talk With Punit चैनल को जरूर जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो सबसे पहले बात करते हैं इसके एप्लीकेशन फ़ीस की। तो फ्रेंड, यहाँ पे जनरल और OBC को 100 रुपीज़ का एप्लीकेशन फ़ी पे करना होगा और SC ST physical handicap को कोई भी एप्लीकेशन यहाँ पे पे नहीं करना है फ्रेंड्स, उनके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट है, 0 रुपीज़ है। ठीक है, फी पेमेंट करने के लिए जो जनरल OBC वाले कैंडिडेट्स हैं वो net banking, debit card, credit card और SBI चालान के थ्रू भी पेमेंट कर सकते हैं। बात करें अगर इसके डेट्स की, तो फ्रेंड यहाँ पे देखिए 10 जनवरी 2020 से आप इसके लिए फॉर्म को भर सकते हैं। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। लास्ट डेट 9 फरवरी 2020 है और फी पेमेंट करने की भी लास्ट डेट 9 जनवरी 2020 है। मेरिट लिस्ट जब इसकी आएगी तो मेरिट लिस्ट की डेट अभी कंफर्म नहीं है। जब ये डेट आ जाएगी तो हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, सारे अपडेट आपको मिलते रहेंगे। जॉब लोकेशन आपका जो जॉब लोकेशन होगा वो आपका नागपुर महाराष्ट्र के अंदर होगा। एज लिमिट की बात करें तो 15 से 24 साल के कैंडिडेट्स इस फॉर्म को भर सकते हैं। ठीक है, मिनिमम आयु जो होगी 15 साल और मैक्सिमम 24 साल होगी। साथ में कुछ कैंडिडेट्स के लिए अपर एज लिमिट का भी रिक्वायरमेंट दिया है, यानी कि 24 साल के ज़्यादा के भी कैंडिडेट्स भर सकते हैं। अगर आप OBC है तो 27 साल के कैंडिडेट्स भर सकते हैं और SC ST वाले 29 ईयर्स वाले भी भर सकते हैं। ठीक है, साथ ही जो हमारे बाकी कैटेगरी है BC SC वगैरह, उनके लिए एक बार चेक कर लीजिएगा। ऑफिशियल नोटिफिकेशन में सारी जानकारी दी है, वो भी अभी दिखा देंगे, ठीक है। बाकी जो भी कैटेगरीज हैं। बात करें नंबर ऑफ पोस्ट की तो फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं 6060 वैकेंसी अप्रेंटिसशिप की, बहुत ही ज़्यादा वैकेंसी है। 10वीं वालों के लिए भी है और ITI वालों के लिए भी है, ठीक है। दोनों ही पोस्ट के लिए है, 10वीं के लिए अलग है और ITI वालों के लिए अलग वैकेंसी है। सारे डिटेल में जानेंगे, ठीक है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए OFB की रिक्वायरमेंट के अंदर जो ITI apprentice है, यानी कि जो ITI वाले बंदे हैं, ठीक है, जिन्होंने ITI कर रखा है, उनके लिए 2219 वैकेंसी है फ्रेंड्स, ठीक है। 2000 वैकेंसी आपकी ITI apprentice की है। वहीं नॉन ITI यानी कि जो सिर्फ 10th पास कैंडिडेट्स हैं उनके लिए 3847 वैकेंसी है फ्रेंड्स, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए हमारे पास टोटल वैकेंसी 6660 वैकेंसी हो जाती है हमारी ऑर्डिनेंस फैक्ट्री के अंदर अप्रेंटिसशिप की। ट्रेनिंग पीरियड और पे स्केल की बात करें तो ये आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन में देखने को मिलेगा, जो कि अप्रेंटिसशिप एक्ट के तहत आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन में दिया हुआ है। तो अभी सारे डिटेल में उसको हम देखेंगे, ठीक है, सारी जानकारी स्टेप बाय स्टेप समझेंगे। तो यहाँ पे देखिए ट्रेड अप्रेंटिस के लिए 10वीं मांगा हुआ है, साथ में ITI मांगा हुआ है। कोई सा भी आपका ITI होना चाहिए, NCVT या SCVT जो भी आपने कर रखा है, दोनों ही एलिजिबल है, ठीक है। नेशनल सर्टिफिकेट वाले भी स्टेट वाले भी दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं यहाँ पर। और जो नॉन ITI post है ट्रेड अप्रेंटिस की, उसमें सिर्फ 10th marks मांगा हुआ, ठीक है। 10वीं पास कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। साथ में आपका 50% मार्क्स आपका होना चाहिए मिनिमम, ठीक है। 50% मार्क्स से तो आपने पास आउट किया होना चाहिए। और मैथ और साइंस में 40% मार्क्स होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपका मैथ और साइंस में 40% मार्क्स नहीं है तो आप एलिजिबल नहीं होंगे इसमें, ठीक है। तो सारी जानकारी के लिए मैं डिटेल में ये पूरा जो भी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है ना, ये डिटेल में आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन में देखने को मिलेगा, एक्सप्लेन किया हुआ है, ठीक है। तो फ्रेंड्स अप्लाई कैसे करना है, तो अप्लाई करने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप अप्लाई कर लीजिएगा। बट उससे पहले आप ये पूरा वीडियो देख लीजिएगा, ठीक है। जो भी जानकारी मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूँ उसको अच्छे देख लीजिएगा, उसके बाद अप्लाई कीजिएगा, ठीक है। सिलेक्शन की बात करें तो मेरिट लिस्ट पे आपका सिलेक्शन होगा, ठीक है। मेरिट लिस्ट के बेस पे आपका सिलेक्शन होगा। तो अब हम ना इसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया है OFB ने, ऑर्डिनेंस फैक्ट्री ने जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया है अप्रेंटिसशिप के रिगार्डिंग, उसको देख लेते हैं, ठीक है। डिटेल में उसको समझ लेते हैं, फिर उसके बाद फॉर्म को कैसे भरना है वो भी आपको बता देंगे, ठीक है। तो चलिए देखते हैं इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं ये government of India ministry of defence के द्वारा जारी किया गया ऑर्डिनेंस फैक्ट्री के द्वारा एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, जिसे 31 दिसंबर 2019 को जारी किया गया था फ्रेंड, ठीक है। ऑर्डिनेंस फैक्ट्री ने इसको जारी किया था। तो नीचे देखिए यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है ITI post जो है हमारे पास, देखिए टोटल हमारे पास 6060 वैकेंसी है, जिसमें से 3847 वैकेंसी ITI वालों के लिए है और 2219 नॉन ITI वालों के लिए, ठीक है, यानी कि जो सिर्फ 10th पास कैंडिडेट्स है, ओके। तो यहाँ पे देखिए फॉर्म की शुरुआत 10 जनवरी 2020 से हो जाएगी। 10 जनवरी के बाद आप इस फॉर्म को भर सकते हैं और 9 फरवरी 2020 तक इसकी आखिरी डेट है, ठीक है। लास्ट डेट 9 फरवरी तक आप इसको भर सकते हैं रात के 12 बजे तक, ठीक है फ्रेंड्स, कोई डाउट नहीं है। 15 से 24 साल के कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं इसमें, ठीक है। जो भी कैंडिडेट्स है 15 से 24 साल वाले अप्लाई कर सकते हैं।
वहीं जैसा कि मैंने आपको बताया था कि SC ST के लिए यहाँ पे 5 साल का दिया हुआ है एज में रिलैक्सेशन, यानी कि 24 साल और 5 प्लस करके यानी कि 29 साल वाले कैंडिडेट्स SC ST के जो 29 ईयर्स वाले कैंडिडेट्स वो भी अप्लाई कर सकते हैं, और OBC वाले 27 यानी उनके लिए 3 साल का रिलैक्सेशन दिया हुआ है, ठीक है, अपर एज लिमिट का, तो वो 27 वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही जो फिजिकल हैंडीकैप है उनके लिए 10 साल का दिया हुआ है, अनरिजर्व में 10 साल, OBC में और 13 साल और SC ST के लिए 15 साल दिया हुआ है, ठीक है। और जो ITI वाले कैंडिडेट्स हैं वो देखिए NCVT और SCVT दोनों ही एप्लीकेबल है, ठीक है फ्रेंड्स। नेशनल वाला जिन्होंने कर रखा है ITI वो भी एप्लीकेबल है और स्टेट वाला भी एप्लीकेबल है, दोनों ही भर सकते हैं इसमें, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए नॉन ITI वाला जो पोस्ट है उसमें 10th पास मांगा हुआ है और कम से कम 50% मार्क्स के साथ आपका पास होना बहुत ज़रूरी है। और मैथ और साइंस में देखिए 40% मार्क्स मांगा हुआ है नॉन ITI post के लिए, ठीक है। और जो ITI post है यहाँ पे तो NCVT SVT मांगा हुआ है, 50% मार्क्स आपका होना बहुत ज़रूरी है 10th के अंदर ITI के साथ, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए दोनों ही एलिजिबल हैं, आप भर सकते हैं जो भी इसमें आपको भरना चाहें। वैकेंसी की डिटेल्स आपको पूरी देखने को मिल जाएगी, सारा ये आप पढ़ लीजिएगा अगर अप्लाई करना चाहते हैं तो, ठीक है। इस सारे डिटेल में दिया हुआ है। अप्लाई करने के लिए देखिए ofb.gov.in पर जाकर के आप अप्लाई कर सकते हैं। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने भी दे दिया है, उसको आप भर सकते हैं, ठीक है। फोटोग्राफ जो आप अपलोड करेंगे फ्रेंड्स, अब फोटोग्राफ आपका 3 × 5 सेंटीमीटर × 3.5 सेंटीमीटर होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे देखिए 3.5 सेंटीमीटर लंबाई और चौड़ाई में होना चाहिए, ठीक है। और साइज होगा उसका 20 से 70 KB के बीच में होना चाहिए, तभी वो अपलोड होगा फ्रेंड्स, ठीक है। JPG format रखिएगा तो अपलोड इजीली हो जाएगा। सिग्नेचर जो करेंगे आप वो देख लीजिए, वो भी आपका किस में होना चाहिए, वो 20 से 30 KB के बीच में होना चाहिए सारे डॉक्यूमेंट्स, ठीक है। जो भी डॉक्यूमेंट्स है देखिए 20 से 30 KB में थंब इंप्रेशन भी होना चाहिए और सिग्नेचर भी फ्रेंड्स, ठीक है। इनका साइज इतना ही रखेगा 20 से 30 KB, ताकि इजीली अपलोड हो जाएगा साइट पे। उसके बाद आपको अपना आधार कार्ड अटैच करना होगा, आधार नंबर डालना पड़ेगा, ठीक है। या फिर अगर अपने पास इनरोलमेंट आईडी तो इनरोलमेंट आईडी डाल दीजिएगा, आधार नंबर तो होगा ही सबके पास, तो अपना आधार कार्ड डाल दीजिएगा, ठीक है। और जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स हैं वो आपको स्कैन करके लगाना है। डॉक्यूमेंट्स में बता देता हूँ कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेंगे। तो यहाँ पे देखिए आइडेंटिटी कार्ड आपको लगाना होगा, आधार कार्ड, उसके बाद 10th का certificate, proof of date of birth, ठीक है, आप 10th का सर्टिफिकेट लगा सकते हैं डेट ऑफ बर्थ में। उसके बाद जो भी आपके मार्कशीट वगैरह है, ITI वाले कैंडिडेट्स जो हैं उनके पास जो भी मार्कशीट ITI की वो लगा लीजिएगा, जितनी भी मार्कशीट है, ठीक है। NCVT SCVT दोनों ही लगा लीजिएगा। कास्ट सर्टिफिकेट अपना SC ST OBC जो भी है वो अपना लगा लीजिएगा। उसके बाद फिजिकल डिसेबिलिटी PH candidates जो हैं, फिजिकल हैंडीकैप और PWD जो हैं, ठीक है, वो भी अपना सर्टिफिकेट लगा लीजिएगा। बाकी जो भी आपके पास कैरेक्टर सर्टिफिकेट वगैरह हो, जितना भी कुछ है वो सारा कुछ आप इसमें अटैच कर लीजिएगा, सब इसमें लिखा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे देख लीजिएगा voter ID, passport, PAN card, driving licence, photo ID issue जो भी गवर्नमेंट के द्वारा इशू किया जाता है वो लगा लीजिएगा। उसके बाद स्कूल का आइडेंटिटी कार्ड होगा वो लगा लीजिएगा, और किसी बैंक का पासबुक भी आप लगा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो भी आपके पास अवेलेबल हो वो लगा लीजिएगा। सिलेक्शन आपका मेरिट के बेस पर होगा, ये आप साफ यहाँ पे देख सकते हैं, चाहे आपका ITI हो या नॉन ITI post हो, दोनों ही आपका मेरिट के बेस पर सिलेक्शन होगा, ठीक है। तो मेरिट लिस्ट जब बनेगी तो उसके भी नोटिफिकेशन आपको दे दिया जाएगा, ठीक है। सारा जानकारी आपको यहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स।
उसके बाद देखिए जो रिजर्वेशन होगा, रिजर्वेशन सिर्फ उन्हीं कैंडिडेट्स को मिलेगा जो कि नागपुर के कैंडिडेट्स होंगे, बाहर वाले कैंडिडेट्स को रिजर्वेशन नहीं मिलेगा, वो ऑल इंडिया कैटेगरी में आएंगे। स्टिपेंड की बात करें तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए स्टिपेंड्स के बारे में आपको जानकारी मिलेगी, कितना आपको सैलरी मिलेगा तो वो आप यहाँ पे देख लीजिएगा, सारा कुछ इसमें दिया हुआ है, ठीक है। वहीं बात करें तो आपको फिजिकल फिटनेस का भी सर्टिफिकेट यहाँ पे देना पड़ेगा, मेडिकल एग्जामिनेशन भी होगा आपका, और कुछ यहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशन आपको देखने को मिल जाएगी, ये सारा कुछ पढ़ लीजिएगा। फ़ी पेमेंट करने के लिए 100 रुपये का फीस लगेगा जनरल ओबीसी के लिए, बाकी किसी भी कैंडिडेट को कोई भी फ़ी पेमेंट यहाँ पे नहीं करना है। ओके फ्रेंड्स, हेल्प डेस्क यहाँ पे देखिए कोई भी अगर आपको प्रॉब्लम होता है फॉर्म भरने के दौरान तो आप इस नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे मैं आपको जूम कर देता हूँ, देखिए 1800 120 7699 पर कॉल कर सकते हैं 10 बजे के बाद, ठीक है फ्रेंड्स। यहाँ पे आपको सारी जानकारी मिल जाएगी, जो भी आपको कोई प्रॉब्लम होगा तो आप यहाँ पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, या फिर आप मुझे भी कमेंट कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपको उसका रिप्लाई दे दूंगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, हर अपडेट आपको लगातार मिलती रहेगी, ठीक है फ्रेंड्स। बाकी यहाँ पे देखिए कुछ आपको गाइडलाइंस वगैरह भी दी होगी, इसको सारा कुछ पढ़ लेना है, ठीक है। साइज़ वगैरह मैंने बताई दिया, 20 से 30 KB के बीच में सारे डॉक्यूमेंट का साइज़ होगा ताकि इजीली अपलोड हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए कि नॉन ITI और ITI में कौन कौन सी सीटें हैं वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए चंडीगढ़ की जो वैकेंसी है, चंडीगढ़ केबल फैक्ट्री के अंदर यहाँ पे देखिए नॉन ITI में मैकेनिस्ट की वैकेंसी है, यहाँ पे आपको दिख रही है। और यहाँ पे देखिए अनरिजर्व OBC और SC ST की सीटें आप यहाँ पे देख सकते हैं। टोटल हमारे पास 10 सीटें नॉन ITI machinist में। बाकी जो हमारे जो ITI वाले पोस्ट है उसमें देखिए machinist, fitter, turner, welder, painter, carpenter, electrical, इस सब की वैकेंसी यहाँ पे दी हुई है, ठीक है। तो यहाँ पे सारी ITI वाले ट्रेड आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। फिटर की है, टर्नर की है, मैकेनिस्ट की है, मैकेनिस्ट टूल की है, इलेक्ट्रीशियन की, वेल्डर, पेंटर, इलेक्ट्रोप्लेटर की वैकेंसी है, ठीक है। ये मध्य प्रदेश जबलपुर के अंदर ये वैकेंसी है, ठीक है, जो हमारा गन गैरेज फैक्ट्री है। अब यहाँ पे ग्रे आयरन फैक्ट्री के अंदर भी आपको सारी वैकेंसी यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे पूरा टेबल बना हुआ है यहाँ पे, ठीक है, ऑफिशियल नोटिफिकेशन। तो ये पूरा ऑफिशियल नोटिफिकेशन आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, इसको पूरा डाउनलोड कर लीजिएगा और जो भी आपका क्वालिफिकेशन है उसको आप चेक कर लीजिएगा, इजीली आपको देखने मिल जाएगा। हर वैकेंसी है, जहाँ जहाँ वैकेंसी है वो सारा आपको यहाँ पे दिया हुआ है, सब आप डिटेल में आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। और नीचे जब आप नीचे में आएंगे तो नीचे में आपको देखिए पूरा टेबल बना होगा हर एक जगह, जितनी भी स्टेट्स है ना, ऑर्डिनेंस फैक्ट्री गवर्नमेंट की ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है, गवर्नमेंट कंपनी है, तो यहाँ पे सारा आपको दिया हुआ है। इस तरीके से देखिए पूरे आपका ये 20 पेज का आपका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, तो इसको डाउनलोड कर लीजिएगा, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और बाकी कोई भी जानकारी चाहिए तो मुझे आप कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपको उसका रिप्लाई दे दूंगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स एक बार चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि जो भी अपडेट्स आएगा वो अपडेट आपको मिलता रहेगा, ठीक है। तो ये मैंने पूरा नोटिफिकेशन आपको बता दिया। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी, तो वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो अभी के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, मैं फिर मिलूंगा एक नई वैकेंसी के साथ। तो अभी के लिए गुड बाय, जय हिंद।